हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स मैंने लास्ट लास्ट में सेल एंड बैटरी का मुल्टिपल चोईज कोशन पार्ट वन एक्सप्लेंड कर दिया हूं यह इसका पार्ट टू वीडियो है जो लोग फर्स्ट ताइम देख रहे हैं तो पार्ट वन वीडियो चेशनों इजी पार्ट वन दी तरवात दिन की मल्टिपल चोईज कोशन की रंडी ओके ना चलिये फ्रेंड्स इसका मैं कोशन स्टार्ट कर देता हूं जल्दी से तो पार्ट वा कोशन है आन ओर चैर्जिंग ए बैटरी यह वाला नहीं है यहां तक मैं पढ़ा दिया था तो यह सवाल है लाइफ आप दा एडिसेन सेल इस एट लिस्ट जो एडिसेन सेल है इसका एक और नाम है निकल आईरन सेल इसका लाइफ कितना है यह आपका सवाल है कोशन आड़त नारो लाइफ एडिसेन सेल इसका लाइफ है The storage battery generally used in electric power station is Electric power station के यहां कौन सा battery का इस्तमाल करते है यह आपका सवाल है So इसका आंसर क्या रहेगा LED Acid Battery So फ्रेंड सी कड़ा Electric Power Station है मुन दिगादा अकड़ा यह battery वाड़ता रू अंटा question अडिया रू So जिनकी question है आंसर है मुन देंडी LED Acid Battery Trickle Charger of a Storage Battery Helps 2 Okay हम जो trickle charger करते है उसका मकसद क्या है मतलब trickle charger करने से क्या फाइदा मिलेगा यह आपका सवाल है So maintain proper electrolyte level Increase its reverse capacity Prevent sulfation Keep it fresh and fully charged So trickle charging करने से क्या होता है Keep it fresh and fully charged आप लोग confusion हो जाते हैं कि यह option को choice करने में क्योंकि trickle charger का मकसद क्या है कौन सा भी battery उसका जब long time के लिए discharge होती है मतलब जब sulfation problem आता है तो उसको फिर से charging करने के लिए हम trickle charge करते हैं तो गलती से लोग क्या करते हैं प्रिवेंट sulfation को क्लिक कर देते हैं तो sulfation अलग है Sulfation के वज़े से बैटरी डेट हो जाती है तो इसको फिर से charging करने के लिए trickle charge उसकरते हैं सो फ्रेंड्स इकड़ा trickle charger of a storage battery कोशन है में होंदी गादा दीन दी यंदो को यूज़ चेश तरवांटा अड़ुत नारू trickle charger चेश इन तरवाता बैटरी हम होंदी गादा keep it fresh and fully charged है पोतादी चालम हंदी prevent sulfation लग क्लिक केश तरव आप्शन नमबर डी दा आंसा अड़ी ओके ना कीज़ी कंफूजन कोशन हंदी कौंचं रिमेंबर चेश इंड़ी आप ऊवर चारजिंगे बैटरी जब कोई भी बैटरी ओर चार्जिंग हो जाती है तो क्या होता है जो बैटरी जो चार्जिंग जो उसके जो सामान है वह हम काम पर रखते हैं जब भी हम बैटरी चार्जिंग का जो सामान रखते हैं काम पर रखते हैं अच्छे से हवा आना चाहिए एरिया जो क्लीन रहना चाहिए है ना तो चलने फिरने के लिए सुल्दा होना चाहिए उस तरह पर हम बैटरी के एक्विपेंट्स को रखते हैं तो इसलिए आंसर आल अब दा अबवड वशन है मुंदी बैटरी चार्जिंग एर एक्विपेंट्स उना गड़ा अधि एकड़ा पेट्स पेट्स उन्टा अड़ तुना गड़ा सुल्दान के आंसर है उन्दी आल अब दा अबवड बैटरी को चार्ज करने के लिए बहु सारे मेतेट्स है अचल भी मेतेट्स ऐलप से हम बैटरी को चार्ज कर सकते है इकड़ा बैटरी चार्जिंग इंचेया लेंटे ए मेथड वाडाली इकड़ा मूड मेथड चड़ू इमूड मेथड ला ए मेथड उड़ा वाड़ते गुड़ा मी बैटरी चार्जिंग आई पोता दी आंसर आक्षा नंबर D is the answer बैटरी का जो कंटेनर जो रहता है वो एसीड रेजिस्टन्स रहता है ठीक है एसीड पिगल जो है बाहर ना आए ठीक है तो उतना solid container रहता है वो जो container जो है कोन सा material से बना हुआ रहता है ये आपका सवल है so एकड़ा container है बैटरी जी बाड़ी है मुँदी गाथा अधी ये material नंची तायार चेस्टर रहांटा question हुंदी so answer है मुँदी all of the above glass, plastic, wood all of the above material following will happen if battery charging rate is too high जो हम battery charging करते है अगर उसका rating ज्यादा कर देते है charging का rating क्या होता है ठीक है ज्यादा उसका rating बढ़ाने से क्या होता है suppose देख लिए कि 12 ओल चार्जिंग करना है हम उसका rating बढ़ा देते है 15 ओल तक 15 या 20 ओल तक charging करते है तो क्या हो जाता है एक्सेशी ग्यास विल अकर ग्यास ज्यादा फार्म हो जाता है temperature ज्यादा हो जाता है battery गरम हो जाती है bulging and buckling of plates will occur bulging का मतलब क्या होता है battery pull जाता है और buckling plates जो है bend हो जाते है ठीक है तो answer is all of the above so friends इकड़ा battery हम उन्दी गादा दान की aqua charging चेश्टे एम आइता है अंटा question अडियारू aqua charging चेश्टे ग्यास वस्ता है अधी गरम हो जाता है पो जाता है पो जाता है पो जाता है पो जाता है local action का मतलब मैं बोल दिया हूँ local action का मतलब होता है anode plate के उपर hydrogen bubble जो फार्म होते है जो primary cell में उसे हम बोलते है local action तो local action को उसे कैसा पता चल जाता है बोलके सवाल पोच रहे है ठीक है आंसर क्या रहाएगा नन्न अब्द अबोड ओके ठीक है नन्न अब्द अब्द अबोड इस दा आंसर फ्रेंड्स इकार लोकल action एमी लोकल action अंटे एंटी एंट अन्टा नेनू थेरी क्लास ला चेप्यानू लोकल action अंटे एंटी हैट्रोजन बब्बल से मुननाएगा दा अधी एनड पाइना उन्टा भी दान के मारम लोकल action अंटा चेप्ता मूँ सो अधी एला तेलिवा ली एंटा कोशन अड़िका दो सांसर है मुन्दी नन अब दा अबोड ओके अब जो बैटरी जो है पूरी तरह से फुल चार्ज हो चुका है इसका पता लगाने के लिए क्या करना होगा हमें एक कैसा पता चलेगा यह आपका सवाल है तो उसका जो एलेक्टरोड का जो कलर जो है और डार्क ब्राउन हो जाएगा ठीके इससे हमें पता चल जाता है कि बैटरी फुली चार्जिंग हो गए और गसिंग हो जाता है ग्यास ग्यास आजाता है और उसका स्पेसिपिक ग्राविटी भी ज्यादा हो जाता है ठीके इन इन तीरों मेतेड से में पता चल जाता है कि इसका बैटरी फुली चार्ज हो चुका है बैटरी फुली चार्ज आईन दांटे अधी यहला कॉनका ली दान दी कलार चेंज आई पोता दी ग्यास असता भी स्पेसिफिक ग्राविटी कोड़ा एको आई पोता दी इला मोड इंडिकेशन होसते हैं मना कि त्यल स्थादी बैटरी फुली चार्ज आईन दांटा तो प्रिवेंट लोकल एक्षन इन बैटरी ओनली डैश इस यूज़ग इन एलेक्ट्रोलाइट्स लोकल एक्षन को कम करने के लिए इलेक्ट्रोड's के यहाँ क्या mix करते हैं ये सावल पूचा है फो इसका आंसर है distilled water distilled water को दलने से लोकल एक्षन कम हो जाता है लोकल एक्षन कि prevents mae distilled water आफ एअरी ओके ना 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 सपोज आपका इंडस्ट्री है आप इंडस्ट्री में इनवर्टर लगा रहे है जैसे कि सप्ला चला गया तो एमर्जंसी लिए बैटरी लगाते हैं ना इनवर्टर वो कितना घंटे तक चलना चाहिए बोलके सवाल पूछ रहे हैं, ठीक है, तो इस कितने घंटा चाहिए, 8 घंटे तक चलना चाहिए, 8 अवर्स, 8 घंटे तक चलना चाहिए, ओके, सो फ्रेंड्स इकड़ा इंडस्री ले बैटरी यूज चेसर गादा, अधी 8 अवर अवर को नडवाली, ओके न, ने, which of the following battery is used for aircraft, aircraft में कौन सा बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है, ये सवाल है, aircraft रेंड़ी गादा, अकड़ा ए बैटरी वाड़तारू, अटा, कोशन अड़िया रू, so, nickel iron battery, aircraft ला वाड़तारू, ओके, nickel iron battery का इस्तेमाल, aircraft में किया जाता है, when two batteries are connected in parallel, it should be ensured that, मान लिजे कि हम दो battery को connect कर रहे है, parallel में, तो हमें किस बात का ध्यान रखना चाहिए, ये आपका सवाल है, so, friends इकड़ा, battery cell से उनना इकड़ा, मना parallel connection इवाली, अपड़ा मना गूर्थ का ये पटको आली आंटा, अड़ित ना रू, so, ये प्रिट का लिए, दान दी, ओल्टेज हम दिगादा, सेम उन्डाली, okay, they have same EMF, so, पूरा battery का EMF जो रहेगा, सेम रहना चाहिए, ठीके, इस बात को ध्यान में रखना चाहिए, parallel में connection करने से पहले, if a battery is to be charged rate a much higher rate as compared to the normal charging rate, the charging should be restricted to, अभी मान लिजे कि battery का charging 12 volt का है, तो उसे maximum हम कितना volt तक charging करना चाहिए, 80% तक उसका, 80% of the capacity of the battery, ठीके, 80% तक हम battery को charge कर सकते हैं, ठीके, so, फ्रेंट चिकड़ा battery हो नाई, दान की 100% battery charging राधू, so, दान की माना 80% हो रखू, माना charging चेहचू, ओके, इदे आंसर रहे, यह floating battery is one, यह floating battery मतलब, कम variable battery, variable battery का मतलब क्या होता है, with supplies current, intermittently, and also during off cycle, gets charged, this is the answer, okay, the terminal voltage when the battery is being charged, decreases with, अभी जो, suppose माना लिजे की battery है, उसका battery का voltage कम हो रहा है, इसका वजहा क्या हो सकता है, यह आपका सवाल पूच रहा है, so, फ्रेंट से करा, बैटरी है मुंदी गला, दान दे voltage तक तुंदी, अधे यंदु तक तुंदी, गला, दान यह कारण होंदी, अटे दान की increasing the temperature, temperature increase आई पोईंट रहाता, temperature ज्यादा करने से, उसका voltage कम हो जाता है, ठीक है, option A is the answer, which test is used to ascertain whether the battery plates are defective or not, अभी देखिए, बैटरी में जो हम plates use कर रहा है, अनोर्ड और cathode, वो सही से काम कर रहे है या नहीं काम कर रहे है, इस बात का पता कैसा लगाना चाहिए, यह आपका सवाल है, बैटरी लोपला, प्लेट से उनना है जदा, अनोर्ड cathode plate से उनना है, अभी बाउंद आया, लगा पोचे पाड़ पोन आया, पंजस त लेवा, पंजस चुनन आया, अधी अलग बनको आला हम्टे, टेस्ट करने से हमें पता चल जाता है, ठीक है, बैटरी के plates जो है, अच्छे है या खरब हो चुके है, जो हम एलेक्ट्रोड यूज़ कर रहे हैं, बैटरी के हहां, आनोर्ड होर क्यातोर्ड वो कौन से मटेरियल रहना चाहिए, कंड़क्टर रहना चाहिए, इंसिलेटर रहना चाहिए, तेहो क्योन से मटेक्टर रहना चाहिए, है ना, समन्नीकरणा बैटरी लाख्टरोड यूज़ तेह समगरा दा, अदि रूदर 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 या जोन सेमीकाटरर रूदर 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 अचाहिए, आँसर रैटरी é गूट YOUR conductors नेल है आप्शन नम्बर सी इस दा आंसर पाइव तूवर सेल्स अर कनेक्टे इन पैरलल दा ओपुट ओल्टेज इस सो फ्रेंड से बहुत ही इंपोर्टेंट सवाल है यहाँ पर दो ओल्ट बैटरी को पैरलली कनेक्ट करा है ऐसा भी सवाल आता है दो ओल्ट बैटरी को सीरीज में कनेक्ट करा है पाँच दो ओल्ट पाँच बैटरी को पैरलल में कनेक्टेंट करने से उसका ओल्टेज कितना होगा ऐसा सवाल पूचा है और दो ओल्ट पाँच बैटरी को सीरीज में कनेक्ट करने से उसका voltage कितना होगा इस तरह से exam में सवाल आएगा यह भौत ही भौत ही important question है friends यह exam में जरूर जरूर आएगा इसका मैं trick भी आपको समझाओंगा question है मड़त ना रटे I do two world battery होना है दान के माना parallel ला connection इचे हम अपड़ो total voltage यंता रटा question हड़त ना दो इलाग यह series ला connection इसते total voltage यंता अंता question गुड़ा उसता दी इदे exam ला 100% उसता बेंडी 100 दीन की मेरो practice चेया लिए so friends इसमें हमें पता है parallel में आप 5 battery क्या 100 battery connect कर लीजिए parallel में जो voltage जो रहेगा same रहेगा ठीक है इसला answer क्या होगा 2 volt रहेगा series में different रहेगा ठीक है एकड़ा parallel ला एकड़ा 5 2 volt battery होना रहेगा था 5 30 कोंडी 10 30 कोंडी 100 30 कोंडी parallel voltage same उंतागी answer is 2 volt dead storage battery can be revived by अगर battery मर जाती है तो उसको फिर से कैसा जिन्दा किया जा सकता है यह आपका सवाल है क्या उसको distill water दालने से जिन्दा हो जाएगा battery को restore करने से जिन्दा हो जाएगा H2SO4, SO4 का dose दालने से जिन्दा हो जाएगा इस सवाल है answer is none of the above जो मर जाया एकड़ा question है मन्टे यह वो का battery होन्दी याथी चच्ची पो हन्दी दानके मना मेला जीविन चाली आंटा पशान होन्दी answer है वोन्दी none of the above दा ओपन सर्किट ओल्टेज आफ एनी स्टोरेज सेल डिपेंड्स ओल्ली अपान ओके अभी जो ओल्टेज जो आ रहा है output के आँ ओल्टेज जो आ रहा है वो किस पे डिपेंड है एनॉर्ड, क्यात्रोर्ड आप कोई सभी एक सेल लीजिए या बैटरी लीजिए उसको हवा आना जाने के लिए किड़की रेती हैं वो किड़की का मकसद क्या है बोलकर इधर सवाल पूछ रहे हैं ठीक है सो इकड़ा सेल लें मुन दिगादा अकड़ा गाली लोपर पूवाली रावाली पूवाला कोसमगा होल पेटतारू दान के मनम वेंटिलेशन क्या पंटा चपतानू इधी यंदुक पेटतारू अंटा अडुत नरू सेल होता है होता है बोलस सपेचिप्पीकल थैंप्रेचा ऑप बूजां से होता की होता है इसलिए आंसर आलाब्ध अबोव सेल लेम हुँदी गदा शार्ट सर्कुट आवाल अंटे यंदु गात अधी अंटे स्पेसिफिक ग्रावटी तक्वा हुँदी टेम्परेचर एक्वा हुँदी ग्यास तक्वाय पेनाई गान पोसा शार्ट सर्कुट आतों दें आंटा चपच्च्यों, ओके आंसर इस आलाब्ध अबोव इंटरनल रेजिस्टन्स आफे सेल इस रेडिश्ड़ बैग माना चपेन गदा इंटरनल रेजिस्टन्स आफे सेल दानके तक्वा चेल आलाँ आँटे चिवेचेवांता question अड़तनारो जो cell के अंदर जो internal resistance जो रहेगा उसे हम कैसे कम कर सकते हैं ऐसा सवाल पूछ रहे हैं using ventilation plug to permit gas ventilation plug लगने से हम internal resistance को कम कर सकते हैं increasing the plate area plate area को जादा ज्यादा करने से हम internal resistance को कम कर सकते है putting plates very close together जो प्लेट जो है पास-पास में रखने से भी इसका इंटर्नाल रजिस्टांस कम हो जाएगा ठीक है आल आप दाव इस दा आंसर क्यापसिटी आफे ड्राय सेल इस जो ड्राय सेल जो है उसका क्यापसिटी कब जाना रहेगा इसे बस याद रख लीजिए ठीक है इसलिए और पूट में करेंट आ रहा है ठीक है यहला वस्तुंदी कहा रहा हो यहाला इंटर्म पूट खीक है तोटल 4 उस दू होते है ।ो छे प्रमींघेशल्सम और सिखकेने घासा अटर्म करेंदर्म पूटत तोर्ण शे प्रमीरिभिंस तोहई है कम है ठीक है ये सवाल है primary cells आर उना आएगा दा सो आर ला ये primary cell ला तक्वा voltage उन्दी अंटा कोशान उन्दी इलिए exam लवड़ा वस्तव हैंडी answer is mercury cell which of the following primary cell has the highest voltage primary cell ला तक्वा voltage मर्क्वा उन्दी एक्वा voltage एकड़ा उन्दी कम voltage जो है mercury cell में होता है primary cells के हैं तो ज्यादा voltage किसमें होता है lithium cell में ज्यादा voltage रहता है ठीक है short circuiting of a cell may be caused by ये तो अल्रड़ी बोल जिया हो अगर कोई cell short circuit हो रहा है उसकी वज़ा क्या हो सकती है buckling up plates plates जो है आड़े तेड़े bend हो चुके है faulty separator lead particles forming circuit between the positive and negative plates एकड़ा short circuit हो आतों दिगा था cell ला ये तो कातों देंटे because of these three reasons ये cell which is used as a voltage difference source for instrument calibration is instrument calibration के यहाँ voltage difference करने के लिए कौन सा cell का use किया जा सकता है mercury cadmium cell mercury cadmium cell is the answer ये fuel cell converts that energy into electrical energy ये जो cell है उसका voltage कैसा आता है जैसे कि generator को बोलते हैं generator mechanical energy into electrical energy उससे हम बोलते हैं generator motor का मतलब होता है electrical energy into mechanical energy है ना ठीक उसी तरह से ये जो cell जो है वो कैसा आता है उसका answer है chemical energy into electrical energy okay ये cell converts chemical energy into electrical energy okay this is the answer येकड़ा क्वशन है मड़ो तो ना रू सेल ले मुंदी गादा अधी chemical energy नीची electrical energy वस्ता जी आंटा चप्चिन दी इंटरनल रजिस्टंस हाफे cell is due to जो इंटरनल रजिस्टंस जो है वो कहां से आता है ये आपका सवाल है एकड़ा cell लो पला इंटरनल रजिस्टंस वस्ता जी आदा अधी एकड़ूंची वस्ता जी आंटा क्वशन होंदी resistance हाफे electrolyte एलेक्ट्रोड का एलेक्ट्रोलाइट का जो रेजिस्टंस के वज़ा से इंट्रोड रेजिस्टंस पैदा हो रहा है एलेक्ट्रोड रेजिस्टंस जो हम एनोड हर क्यातोड का इस्तेमाल कर रहा है उसका resistance के वज़े से भी internal resistance पैदा हो रहा है, surface contact resistance between the electrode and electrolyte, इन तीन हो जाएस के वज़े से internal resistance पैदा हो रहा है, ओके न, यह मोडो कारणा निंदा, because of these three reasons, internal resistance is generated. battery charging room is to be kept well ventilated so as to reduce the hydrogen concentration below dash percentage, ठीक है, यह 3 percentage है, यह question को इसलिए लिया हमाई, यह जो battery का room है, वो ventilated क्यों रखते है, hydrogen, hydrogen जो concentration है, उसको कम करने के लिए battery room को open रखते है, ठीक है, यह answer 3 है, उतना important नहीं है, just definition को आप आप याद रख लिएगा, trickle charging is required for, जो trickle charging जो है, इसका इस्तमाल कहाँ पर होता है, trickle charging एम निगादा, यह battery ला वाट तो रॉन्टा उन्दी, primary cell लागुड़ा trickle charging यूज चेर्चू, lead acid cell लागुड़ा trickle charging यूज चेर्चू, nickel iron cell लागुड़ा यूज चेर्चू, answer is all of the above, इन तीनों बैटरी में trickle charging का इस्तमाल करते है, it is noticed that during charging, जब charging होता है तो क्या होता है, temperature बढ़ जाता है, energy ज्यादा हो जाती है, specific gravity भी ज्यादा हो जाता है, ठीक है, answer is all of the above, बैटरी चार्जिंग आतू दिगादा, अपड़ो ओल्टेज परिपता दी, energy एको आप होता दी, specific gravity गुड़ा परिपता okay, answer is all of the above, overcharging, overcharging करने से क्या होगा, excessive gas farm होगा, loose on the active material का life कम हो जाएगा, increase the temperature ज्यादा हो जाएगा, whole plates भी bend हो जाएगे, this is already repeated question, therefore all of the above is the answer, undercharging, charge को कम करने से क्या होगा, okay, reduce specific gravity of the electrolyte, अगर हम कम charging करने से क्या होता है, जो specific gravity जो है, वो कम हो जाता है, ज्यादा charging करने से क्या हो जाता है, specific gravity ज्यादा हो जाता है, ठीक है, ये typical output of a solar cell is, जो solar cell है, उसका voltage कितना है, ये बहुती important question है, solar cell हैं उन्दिगादा, दान जो voltage जन्ता अंटा अडूत्त ना रो, voltage जन्ता होंदी 0.26 volt, 0.26 voltage is the solar cell का voltage है, which of the following material is used in a solar cell, solar cell के यहां, इन चारों में से कोणसा material का इस्तमाल करते है, ये आपका सवल है, येकड़ा नालगु material जचड़ू, solar cell ला ए material वाड़तारू अटा question अड़तु नारू, silicon material वाड़तारू, silicon is the answer, The efficiency या पे solar cell may be in the range of, जो solar cell जो है, इसका efficiency कितना है, ये आपका सवल है, कितना है, 10-15%, solar cell दी efficiency यहनता उन्दी, 10-15% efficiency उन्दी, satellite power required is provided through, जो satellite में जो उसका power चाहिए, वो हम कोणसा battery या कोणसा cell का इस्तमाल करने से fulfill होगा, या ऐसा बोल सकते हैं कि satellite में कोणसा cell को यूज़ करते हैं, ठीक है, आपको बोलना है, solar cell का इस्तमाल होता है, satellite power उन्दी गादा, satellite वाड़ता रगदा, अकड़ा ए बैटरी वाड़ता रण्टे, solar cell रण्टा, चपाली, इधी very very important question उन्देंटी, एक्जाम्बल अगुडा उस्तरिक, इन्हें ओल्टाइक सेल, ओल्टाइक सेल उन्दी गादा, अकड़ा एनोड और क्यातोड दो एलेक्टरोड को यूज़ करते हैं, है ना, तो कौनसे माटिरियल से बने हुए है, एनोड जो रहेगा, पाजिटिव माटिरियल, कापा से ब पाजिटिव होंदी, जिंक नेगेटिव होंदी, ओके, तो यह हो गया, questions, अभी यह तो हो चुका है, तो इसके बाद मैं, जो अगला जो अमारा जो theory है, उसे मैं explain करूंगा, तो friends, अगर आप मेरको कुछ suggestion देना चाहते हैं, तो बिल्कुल suggestion देजिए, तो मैं उसको आपको आपको education में मैं, पूरी तरा से आपकी मदद करूंगा, so friends, best of luck, नेनो next trick कड़ा सिलिवा सुन्दी आदा, अधी नेनो continue चेस थानू, okay?